Hello dear learners, how are you? Hope so you are fine and doing well. So देखिए, आज हम लोग पढ़ेंगे आपका आउटपुट आइटम्स यानी आउटपुट उपकरण। उससे पहले मैंने आपको बहुत अच्छी क्लासेस ऑलरेडी कंप्यूटर की दे रखी हैं, है ना। तो एक बार आप लोग जो बच्चे नए हैं उनसे मेरी एक रिक्वेस्ट है, PLAYLIST ज़रूर चेक कर लिया करो। देखो यहाँ पे वीडियोस के बगल में एक PLAYLIST का ऑप्शन होगा ना, तो वहाँ पे आपके जो जो सब्जेक्ट्स की क्लासेस नहीं हुई हैं D.El.Ed के लिए आपके पास बेस्ट कंटेंट आपको इसी चैनल पर अवेलेबल है। आप जा करके आराम से चेकआउट करिए और अगर चीज़ें पसंद है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर, ठीक है। आपकी मेरी क्लासेस अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने आपकी मैथ्स, साइंस और साथ में अभी आपके कंप्यूटर की क्लासेस ले रही हूँ। उसके बाद में यदि बाकी की बात करें तो बाकी आपकी सर ने सारी क्लासेस ली हैं ऑलरेडी, बालविकास की, हिंदी की। उसके बाद में हम आपको बता दें, एक क्लास आपकी इसी चैनल पर पाँच बजे, एक क्लास आपकी इसी चैनल पर सात बजे, एक क्लास आपकी इसी चैनल पर नौ बजे रोज होती है। इन सेशन में तो आना आपको भूलना ही नहीं है, कतई सात बजे वाले सेशन में तो सर आपको बहुत अच्छी प्रैक्टिस करवा रहे हैं क्वेश्चन आंसर्स की, है ना, तो वो ज्वाइन करना ना भूलिएगा। आइए इसी के साथ में शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक आउटपुट आइटम्स। और बहुत जल्दी अपने चैनल पर दस के का परिवार पूरा होने वाला है, तो first of all thank you to all those subscriber who subscribe on this channel and all those new subscribers who are coming and subscribe for the channel. Okay, so देखिए, जैसा कि हमने पूर्व में कहा, कंप्यूटर के आरंभिक युग में डेटा को पंच कार्ड तथा पेपर टेप पर प्रिंटर द्वारा प्रिंट किया जाता था। हम्म, किसके द्वारा प्रिंट किया जाता था तो बोलो? सबसे पहले आरंभिक यानी प्राइमरी टाइम पे चले जाओ, युगो युगो से पहले। अब कह दो मैम कहाँ वन मानुस वाले जमाने में चले जाओ। नहीं भाई, जब हमने आपको फर्स्ट जनरेशन पढ़ाई थी, याद करो, एक देखो जनरेशन वाली क्लास होगी, जिन बच्चों ने नहीं देखी है वो देख लेना फटाफट से ना। जनरेशन में फर्स्ट जनरेशन, सेकंड जनरेशन जब आपको मैंने पढ़ाया था तो उसमें आपको समझाया था ना कि उसमें आप जब डेटा एंटर करते हो तो पंच कार्ड के माध्यम से करते हो। कैसा था मैम? तो देखो ऐसे बताया था ना, एक ऐसे कार्ड होता है, उसमें छोटे छोटे डॉट्स होते हैं, होल्स होते हैं, है ना, तो उसके माध्यम से कंप्यूटर समझता था। हम्म, आजकल का ज़माना तो ये है, आपने इधर कुछ टाइप किया, उधर आपका जा करके क्या हुआ, इनपुट हो गया। हम्म, अब देखो समझो बात को, निश्चय ही इस प्रकार से प्रिंटर सबसे पहली आउटपुट युक्ति थी। अगर आपसे कोई क्वेश्चन कर रहा है कि which is the first output unit, तो आप आंसर करोगे कि printer is the first output unit, है ना। किंतु उस समय के प्रिंटर तथा आज के प्रिंटर के स्वरूप की डिजाइन तकनीकी में काफ़ी परिवर्तन आ चुका है। ये मान के चलो तब के ज़माने का प्रिंटर और अब के ज़माने के प्रिंटर में ज़मीन आसमान का अंतर है। अब देखो, आज भी प्रिंटर सर्वाधिक प्रयोग होने वाली सार्वजनिक आउटपुट युक्ति है। कहीं भी जाओ, किसी भी विभाग में जाओ, आप आधार कार्ड की फोटोकॉपी लाओ, तुरंत मांगेंगे, तुरंत। आप कहीं कुछ भी करने जा रहे हो, आधार की फोटो, आधार कार्ड की फोटोकॉपी कहीं से आप पूछोगे कि सर या मैम मैम हमारे इसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, क्या बोलेंगे आपसे? हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट, आधार कार्ड की फोटोकॉपी, ग्रेजुएशन की मार्कशीट, इतना लेकर के चले आओ, सब काम हो जाएगा, है ना। तो फिर आपको अब फोटोकॉपी के लिए किसकी नीड पड़ेगी, तो प्रिंटर की पड़ेगी, है ना। किसी भी डिपार्टमेंट में भी इवन होगा, आपकी पीडीएफ में फॉर्मेट में गया चीज़ है और उसको बाद में प्रिंट आउट निकलवा लिया जाता है ना, यानी कि प्रिंटर के माध्यम से वो निकलवा के पेस्ट कर दिया जाता है ना, ये जो भी नोटिफिकेशन होती है, जैसी चीज़ें होती है। तो मतलब आप ये कह सकते हैं कि आजकल भी अगर सबसे ज़्यादा कुछ यूज़ हो रहा है तो वो क्या है, प्रिंटर ही है, है ना। उसके बाद में देखो, इसके अतिरिक्त कंप्यूटर स्क्रीन अथवा मॉनिटर भी, अब भाई सीधी सी बात है, जो आपकी कंप्यूटर स्क्रीन है जिसमें आप पढ़ रहे हो, इवन जिसमें आप देख के कंट्रोल प्लस पी करके प्रिंट आउट निकालोगे, वो उसका भी तो उतना ही यूज़ होगा ना, है ना। बिना स्क्रीन के क्या प्रिंट आउट निकाल पाओगे, नहीं निकाल पाओगे। तो इसका भी स्क्रीन या आप कह लो मॉनिटर भी आज प्रत्येक कंप्यूटर सिस्टम का अंग है। सार्वजनिक रूप से प्रयोग होने वाली युक्तियों युक्तियाँ तो प्रिंटर तथा मॉनिटर ही, मतलब अगर देखा जाए सबसे ज़्यादा अगर आपसे पूछे कि कौन सी आउटपुट आपकी यूनिट यूज़ होती है तो आप क्या बताएंगे, प्रिंटर और बोलो क्या, मॉनिटर, प्रिंटर और मॉनिटर, है ना। उपरोक्त के कुछ विशेष रूप से प्रयोग होने वाले आउटपुट उपकरणों के विषय में विस्तार से विवरण प्रस्तुत किया जा रहा है। इनमें से प्रमुख उपकरण निम्न उप अग्रलिखित हैं। अब देखो, सबसे पहले हम आपको सिखाएंगे क्या क्या, जैसे हमने आपको इनपुट जरा पांच सब लोग मिल करके, कल मैंने इनपुट क्लास के डिवाइस, इनपुट डिवाइस की क्लास ली थी ना, तो जरा फटाफट से कोई पांच इनपुट डिवाइस के नाम बता दो आप लोग, कोई पांच, और लिखना कैसे, अलग अलग नहीं लिखना है। सुनो मेरी बात, देखो जैसे एक ये इनपुट डिवाइस हो गई, फिर कॉमा, दूसरी ये हो गई, फिर कॉमा, तीसरी ये हो गई, फिर कॉमा, चौथी ये हो गई, फिर कॉमा, पांचवी ये हो गई, ठीक। ऐसे करके फटाफट से लाइव चैट में लिख दो पांच पांच इनपुट डिवाइसेस के नाम। हम और कुछ नहीं पूछ रहे हैं, सिर्फ पांच इनपुट डिवाइसेस के नाम पूछ रहे हैं। फटाफट से हर एक बच्चा लिखेगा, बातें कम काम ज़्यादा, समझ गए। पढ़ाई पर विशेष ध्यान दीजिए, पेपर होंगे तो आपको फिर बातें काम नहीं आएंगी, पढ़ाई काम आएगी, है ना। चुपचाप से एकदम आवाज़ मुंह से एकदम चू ना निकले किसी के, चुपचाप पढ़ाई करो, है ना। पांच इनपुट डिवाइस लिखो, तब तक हम आपको बताते हैं कि अब हम आपको आउटपुट डिवाइसेस में क्या-क्या पढ़ाएंगे। सबसे पहला तो हम आपको प्रिंटर पढ़ाएंगे, उसके बाद में प्लॉटर पढ़ाएंगे, उसके बाद में वीडीयू विजुअल डिस्प्ले यूनिट क्या होती है, उसके बाद में कंप्यूटर आउटपुट माइक्रोफिल्म सीओएम। अगर आपसे कोई सीओएम का फुल फॉर्म पूछ रहा है तो सीओएम का मतलब होता है C stands for computer, here O O stands for output and M stands for microfilm. What I said, microfilm, it's microfilm. Okay, so the full form of COM is computer output microfilm. Now next हम आपको पढ़ाएंगे audio output system, it's AOS, audio output system. Okay, तो let's start from the printer. Okay, जिन बच्चों ने लिख दिए हैं पाँच पाँच, नाम इनपुट डिवाइसेस के, उन सबको बहुत बहुत सारा प्यार और आशीर्वाद, है ना। Very good, well done, keep it up. और ना धुआँ करके आना पेपर में, लंका लगा के आएंगे सब के सब। मेरी क्लास में जितने बच्चे आ रहे हो ना, सब के सब पेपर की लंका लगा के आना। किसी के परसेंटेज कम नहीं आने चाहिए, वरना हम उसकी लंका लगा देंगे। मैम ऐसे थोड़ा ना फोर्स कर सकते, फोर्स नहीं कर रहे, अभी से ही चेता दे रहे हैं आपको, बोलते ना चेतावनी देना, तो चेतावनी दे रहे हैं। अच्छे से एकदम जम के मेहनत शुरू कर दो। कहते मैम अरे ठीक है D.El.Ed तो हो ही जाएगा, सुपर टेट में करेंगे मेहनत। अब कहा नहीं भाई, जो आपका D.El.Ed का परसेंट होगा ना वो आपका काउंट होगा, ठीक है। तो इसलिए अभी से ही उतनी मेहनत कर दो, बढ़िया परसेंटेज बनाओ। बीएड वालों के पास सही बता रहे हैं हम आपको, ये मौका नहीं होता कि उनके इतने बढ़िया परसेंटेज बन पाए। उनका अगर अस्सी वस्सी बन गया तो मान लो उन्होंने बहुत बड़ा काम कर दिया अपने जीवन का। जो बहुत पढ़ते हैं उनके अस्सी अस्सी बनते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम D.El.Ed वालों की बात करें तो उसमें आप बहुत ज़्यादा पढ़ लो, आपका ninety eight, ninety plus, ninety five plus तक बनता है इवन, है ना। और आशा ही नहीं अपितु तो विश्वास है कि आप लोग भी बहुत अच्छा स्कोर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं प्रिंटर से कि वर्तमान में प्रिंटर एक अत्यंत महत्वपूर्ण एवं अत्यधिक उपयोग होने वाला सार्वजनिक कंप्यूटर आउटपुट उपकरण है। सामान्य रूप से प्रिंटर का अर्थ है प्रिंट करने वाला। अगर आपसे कोई पूछे what is the meaning of printer, तो आप क्या बताओगे? प्रिंट करने वाला। क्या बात समझ में आई? प्रिंट करने वाला। जैसे पेंटर होता है ना, पेंटर, तो आप क्या बोलते हो? पेंटर क्या? पेंट करने वाला। आप बोलते हो कारपेंटर, तो आप क्या बोलोगे कि लकड़ी का काम करने वाला। तो वैसे प्रिंटर का मतलब क्या होता है? प्रिंट करने वाला, ठीक। अब उसके बाद में देखो, इसके नाम से ही इसके प्रमुख कार्य का पता चलता है। आउटपुट प्रिंटर कंप्यूटर सिस्टम से लेकर प्रयोगकर्ता तक किसी न किसी माध्यम पर प्रिंट करके पहुंचाता है। यह माध्यम सामान्यतः पेपर होता है। यहाँ पर पेपर के अतिरिक्त कुछ विशेष प्रिंटर प्लास्टिक शीट, कपड़े आदि का भी प्रिंट करने की क्षमता रखते हैं। अब देखो, एक तो पेपर हो, एक तो आपका प्रिंटर होता है जो आप नॉर्मली देखते हो जाकर के ना, जिसमें आपको ए फोर क्या साइज होता है हमेशा याद रखना, ए फोर साइज का पेपर होता है आपका, जिसमें जो भी आप फोटो कॉपी मशीन से फोटो कॉपी कर, करवाने जाते हो या करते हो या आपके पास है, तो उसको बोलते हैं ए फोर शीट, सबको पता होगा ना। तो वो ए फोर शीट में आपका प्रिंट होता है। कुछ लेकिन स्पेशल कंप्यूटर होते हैं मैम, कैसे हमने कहा देखो बड़े बड़े बैनर्स देखते हो ना आप, बैनर्स में क्लासेस लिखी हो, जैसे यहाँ पे लिखा हो बढ़िया Manish Academy है ना, यहाँ पे बढ़िया यूट्यूब चैनल का नाम बनाओ, यहाँ पे लिखा हो अनदर चैनल्स, अनदर चैनल्स में यहाँ पे लिखा हो मनीष सहार, है ना, और बहुत सारे Manish Mantra, Manish academy, Manish classes, ऐसे करके सब चैनल्स के अपने नाम लिखे होते हैं। फिर यहाँ पे आपका बढ़िया टेलीग्राम का लिंक लिखा होता है Manish Academy, है ना, ऐसे करके पूरा एक बैनर बनवा दिया जाता है ना बड़ा सा बढ़िया। यहाँ पे लाइव क्लासेस की टाइमिंग, लाइव क्लासेस सात बजे, नौ बजे, पाँच बजे, है ना, सुबह ये आपकी दस बजे, है ना, ऐसे करके पूरा बढ़िया बना दिया जाए। तो वो देखो आप होल्डिंग्स वगैरह लगती है तो आखिर वो कहाँ से प्रिंट होते हैं, तो वो भी तो एक प्रकार का प्रिंटर होता है ना, उसको बोलते हैं विशेष। अब वो क्या है कैसे है वो हम आपको आगे बताने वाले हैं ना, तो बिल्कुल अंत तक सेशन में जुड़े रहिएगा। अगर आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं तो it's my humble request to you all कि फटाफट से सेशन को लाइक कर दीजिएगा। हम अब देखो, वर्तमान समय में कुछ संस्थान तो ऐसे हैं जहाँ पर बिना प्रिंटर का कंप्यूटर पूर्ण रूप से व्यर्थ है, जैसे आपका बैंक हो गया, आरक्षण केंद्र कंप्यूटर कंप्यूटराइज्ड हो गए हैं आपके, ना, रिपोर्ट तथा बिल बनाने वाले केंद्र जैसे टेलीफोन सेवा, विद्युत सेवा आदि। देखो इलेक्ट्रिसिटी बिल आ जाता है आपके पास। आज प्रिंटर का प्रयोग आपका पत्र, टिकट, कार्ड, रिपोर्ट, बिल, चित्र, रसीद, दस्तावेज आदि प्रिंट करने में किया जाता है। यानी प्रिंटर अब एक आपके लाइफ का एक पार्ट हो गया है, है ना। अब उसके बाद में देखो ज़रा, आधुनिक समय में प्रिंटर की तकनीकी में इतना अधिक विकास हो चुका है कि आज अलग-अलग प्रकार के अलग-अलग तकनीकी पर आधारित अनेकों प्रिंटर प्रिंटिंग के लिए प्रयोग में लाए जा रहे हैं। जैसे पहले क्या होता था, एक छुटकू सा फ़ोन आता था कीपैड वाला, है ना, जिसने आप स्नेक वाला गेम खेलते थे ना, जैसे जैसे वो गोली खाता रहता था यहाँ पे, वैसे वैसे वो उसका साइज़ बड़ा होता रहता था। स्नेक एक स्नाजिया वाला गेम खेला ना आप लोगों ने, तो वैसे ही अब क्या हुआ कि देखो उसके बाद में वो गेम आया। अब आजकल तो बताओ पबजी का ज़माना चल रहा है, फ्री फायर का ज़माना चल रहा है, उसका सबवे सफ़र का ज़माना चल रहा है, टेंपल रन टू का, डॉक्टर ड्राइविंग, इन सब का ज़माना चल रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि दिन पर दिन चीज़ें अपडेट होती जा रही हैं, है ना। जैसे मान लीजिए आज आप इस कंपनी की जीन्स पहने, सिंपल, पता चले कल थोड़ी डैमेज चली थी, एक समय ऐसा है कि पूरी ही डैमेज जीन्स से चलने लगी हैं, तो आपने वो फैशन अपना लिया। तो वैसे ही प्रिंटर में हुआ, दिन पर दिन नए नए अपडेट्स आने लगे, पता चले कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फीचर्स उसमें ऐड कर दिए गए, तो इस वजह से प्रिंटर की दिन पर दिन भी क्या हुई, डिमांड बढ़ती रही। और साथ में आज उसमें एक नहीं हज़ारों क्वालिटी आपके पास अवेलेबल है, हज़ारों कंपनी आपके पास अवेलेबल है कि हम इस कंपनी का ये ले ले सकते हैं, उस कंपनी का वो प्रिंटर ले सकते हैं, ठीक है। सबकी अपनी अपनी अलग अलग विशेषताएं। अब देखो आवश्यकता के अनुरूप यहाँ पर हम कुछ प्रमुख प्रिंटरों का संक्षिप्त में वर्णन करने जा रहे हैं। प्रिंटरों के मुख्य रूप से दो श्रेणियों में व्यक्त किया गया। अब देखो जैसे हमने आपको कीबोर्ड पढ़ाया था ना, तो कीबोर्ड पढ़ाने में हमको थोड़ा सा टाइम लगा था, लगा था कि नहीं लगा था बोलो? तो वैसे ही इनपुट डिवाइसेस में जितना इंपॉर्टेंट हमने आपको कीबोर्ड और माउस पढ़ाया था, उतना ही इंपॉर्टेंट यदि आप आउटपुट डिवाइसेस में बात करें तो जितना इंपॉर्टेंट आपका इनपुट डिवाइसेस में कीबोर्ड था, उतना ही इंपॉर्टेंट आपका आउटपुट डिवाइसेस में क्या है आपका, तो प्रिंटर है, है ना। तो भले हमको टाइम लग जाए पढ़ाने में, लेकिन आज हम आपका प्रिंटर पूरा कंप्लीट कर देंगे कि क्या होता है, कैसे होता है। सबसे पहले प्रिंटर को आपको कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है, दो पार्ट में। कौन कौन से मैम? तो पहला आपका एक होता है इम्पैक्ट प्रिंटर, एक होता है आपका नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। अब मैम ये इम्पैक्ट क्या होता है, नॉन इम्पैक्ट कम क्या होता है? देखो रुको ज़रा, सब्र करो, सब बता रहे हैं, चुपचाप पढ़ाई करो और सिर्फ सेशन को लाइक कर दो, जो आपके दोस्त दोस्त हो ना उनको शेयर वेयर करते रहा करो यार। अब देखो इनपुट सॉरी इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होता है, या प्रिंटर स्याही लगे रिबन से कागज की कागज पर आकृति तैयार करता है। इनके प्रकार निम्नलिखित हैं, जैसे मतलब इम्पैक्ट प्रिंटर ये क्या होता है, जो या प्रिंटर स्याही लगे रिबन से कागज पर आकृति तैयार करता है। आगे बात समझ में। अब देखो इसके भी एग्जाम्पल्स होते हैं कैसा। सबसे पहले एक होता है आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। अब डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में क्या होता है, ये डॉट के दबाव के माध्यम से चित्र बनाते हैं। ये नौ अथवा चौबीस पिनों के होते हैं, कई सारे डॉट्स मिलकर एक शब्द बनाया जाता है। ऐसे समझो, जैसे ये मान लो एक वो है रिबन, ठीक है, उसमें यहाँ पे डॉट्स बने हुए हैं, ठीक है। अब जो भी प्रिंट चीज़ें प्रिंट होनी है, यही डॉट्स इस पेपर पर इंक प्रेस कर देंगे, है ना, इंक मतलब अपने डॉट्स के माध्यम से इंक इस पेपर पर प्रिंट कर देंगे तो वो छप जाएगा और उसके बाद में वो आपको हार्ड कॉपी के रूप में बाहर मिल जाएगा, आपने वहाँ पे जो भी प्रिंट कराया होगा। फिर एक होता है आपका डेजी व्हील प्रिंटर। इसमें एक चक्र या व्हील होता है। कैसा होता है, एक चक्र या व्हील होता है जिसकी प्रत्येक तान स्पोक में एक निश्चित अक्षर उभरा होता है और इनके द्वारा ही कागज प्रिंट कर दिया जाता है। कुछ नहीं होता है ऐसे समझो, जैसे मान लो एक ये वी, एक व्हील है गोल गोल, ठीक है, व्हील है, व्हील है ना। अब जैसे मान लो ए बी सी डी लिखा है उभरा हुआ, जैसे ये उस पर पेपर पर टच करेगा ना तो इसकी इंक जो होगी वो इसमें क्या होगी, छप जाएगी और ये आपके पास बाहर एक पेज के रूप में निकल के आ जाएगा। इसी के साथ में एक होता है आपका लाइन प्रिंटर। अब लाइन प्रिंटर क्या होता है मैम, तो देखो एक बार में पूरी लाइन प्रिंट करते भाई वो क्या कर रहे थे, एक एक अल्फ़ाबेट प्रिंट कर रहे थे। कौन आपके, चाहे आपका डेजी व्हील प्रिंटर हो चाहे आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर हो, लेकिन लाइन प्रिंटर की क्या खासियत है, ये एक बार में पूरी लाइन प्रिंट कर देते हैं। मतलब जब आप प्रिंटर पे जाओगे ना तो ये पूरी लाइन आपकी वन टाइम में ही प्रिंट कर देंगे। इसकी स्पीड क्या होती है, तीन सौ लाइन प्रति सेकंड तक होती है, यानी तीन सौ लाइन्स, इमेजिन करो जरा, तीन सौ लाइन्स प्रिंट कर देता है एक सेकंड में। या काफ़ी महंगे होते हैं। उदाहरण जैसे ये बहुत जो लाइन प्रिंटर होते हैं ना वो बहुत महंगे होते हैं। इनका एग्जाम्पल होता है आपका जैसे ड्रम प्रिंटर, चैन प्रिंटर और बैंड प्रिंटर। अगर आपसे किसी से बोलने जाओगे कि मुझे लाइन प्रिंटर दिखा दीजिए तो आपसे पूछेंगे कौन कौन से चाहिए आपको, मतलब किस कैटेगरी के चाहिए, ड्रम प्रिंटर चाहिए, चैन प्रिंटर चाहिए या फिर बैंड प्रिंटर चाहिए। आगे बात समझ में। तो हमने आपको पहले क्या पढ़ा है, इम्पैक्ट प्रिंटर। इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत हमने आपको तीन चीज़ें पढ़ा दी, dot matrix printer, daisy wheel printer, उसके बाद में लाइन प्रिंटर। अब हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। इस कागज पर मशीन अथवा रिबन का कोई संपर्क नहीं होता है, इनमें किरणें डालकर आकृति बनाई जाती है, ये इलेक्ट्रोस्टैट की तरह होते हैं। अब समझो बात को, इम्पैक्ट हमने अभी आपको पढ़ाया, हम्म, उसके बाद में हमने अब आपको पढ़ाना है नॉन इम्पैक्ट। तो याद नॉन, नॉन का मतलब क्या होता है ना, कैसे याद रखोगे, नॉन का मतलब होता है ना, इम्पैक्ट है ना। जैसे इम्पैक्ट प्रिंटर में जो आपका रिबन था वो और जो पेपर था वो आपस में क्या कर रहे थे, इम्पैक्ट कर रहे थे, कोऑर्डिनेट कर रहे थे, टच कर रहे थे एक दूसरे को। लेकिन नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर में ऐसा कोई खेल नहीं है। क्यों? क्योंकि ऐसे याद रखो, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के ज़माने में कोरोना आ गया। अब भाई कोरोना में क्या था मैम, दो गज दूरी बहुत ज़रूर, हमने कहा, हमने कहा देखो हम आप लोगों से कहते हैं ना इसीलिए मास्क लगा के आया करो। सेम वैसे ही नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के साथ हुआ था। ओमिक ये कोरोना आया होगा उस टाइम, है ना, मान लो एक सेकंड के लिए याद रखने के लिए। तो इन्होंने क्या किया कि भाई अब टच करेंगे तो हो सकता है उनको भी कोरोना हो जाए, इस वजह से इन्होंने क्या किया, ये सिस्टम है खत्म कर दिया। मतलब रिबन का कोई संपर्क होता ही नहीं है पेज से, पेज पर रिबन का कोई संकर संपर्क नहीं होता, दूर से ही क्या होता है, किरणों के माध्यम से यानी रेज के माध्यम से वो क्या करता है, स्कैन करके प्रिंट कर देता है फटाफट से। देखो इनमें किरणें डालकर आकृति बनाई जाती है या इलेक्ट्रोस्टैट की तरह होते हैं। अब, अब मैम इसके एग्जाम्पल, इसके एग्जाम्पल सबसे पहला हो गया आपका इंकजेट प्रिंटर या डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की मुद्रण प्रणाली की तरह होते हैं लगभग, है ना। इनकी बिंदु डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की तुलना में छोटी और नज़दीक होती है। जैसे डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर मान लो इतनी दूर होता था तो इनके में ये इतनी इतनी पास पास होते हैं, ठीक, और छोटे होते हैं अपेक्षाकृत डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर से, ठीक है। ध्यान से सुनो, अभी हम आपसे पूछ लेंगे थोड़ी देर के बाद में कि इंकजेट प्रिंटर किसका एग्जाम्पल था, इम्पैक्ट का कि नॉन इम्पैक्ट का, बताओ फटाफट से। और उसके बाद में अगर हम आपसे पूछें डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर किसका एग्जाम्पल है, इम्पैक्ट प्रिंटर का है कि नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर का है, तो ये सब चीज़ें आपको बतानी पड़ेंगी, है ना। अब देखो बात आती है लेजर प्रिंटर की, तो ये अत्याधुनिक प्रणाली का प्रिंटर है, या महंगे भी होते हैं, इनकी गुणवत्ता के कारण ये बहुत प्रचलित है। सामान्य लेजर प्रिंटर एक वर्ग इंच में तीन तीन सौ बिंदु छापता है, ठीक। लेजर प्रिंटर की बात हो गई। अब बात करते हैं जरा, ठीक, प्रिंटर आपने कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, विजुअल डिस्प्ले यूनिट यानी वी डी यू. प्रिंटर तो आ गई बात समझ में ना, अभी अंत में जाते जाते एक बार फटाफट से रिवाइज और करवा देंगे। अब समझो विजुअल डिस्प्ले यूनिट क्या है कि इसकी भी अनेक ऐसी आउटपुट युक्ति हैं जिस पर आप आउटपुट डेटा तथा इनपुट कराया गया डेटा देख सकते हैं। मॉनिटर तथा कंप्यूटर स्क्रीन शब्द वीडियो युक्ति के लिए ही प्रयोग किए गए हैं। वीडियो आउटपुट डेटा के लिए सॉफ्ट कॉपी मीडिया है, आप इस पर डेटा को ठीक प्रकार से देख सकते हैं, जैसे टेलीविजन पर चित्र, ठीक है। तो विजुअल डिस्प्ले यूनिट के अंतर्गत आपका एग्जाम्पल क्या आ जाएगा, टेलीविजन हो गया। विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी अनेक प्रकार के हो सकते हैं, जैसे श्याम, सफेद यानी मोनोक्रोम तथा रंगीन यानी कलर्ड, अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं तथा अलग अलग तकनीकी पर आधारित हो सकते हैं। वर्तमान में वीडियो के निर्माण के लिए दो तकनीकें सर्वाधिक प्रचलित हैं। अब देखो एक बात बताओ, जब आप थोड़ा सा थोड़े साल पहले जाओ, आज से अगर आप पच्चीस पच्चीस साल, पच्चीस तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ये मान के चलो पंद्रह साल पहले भी जाओ आगे, तो जब आपके यहाँ टीवी वीवी आता था ना, तो देखो किसी किसी के यहाँ कलर्ड टीवी लगा होता था, किसी किसी के यहाँ ब्लैक एंड वाइट टीवी लगा होता था। बोलो आप लोगों ने ब्लैक एंड वाइट टीवी देखा है कि नहीं देखा है, फटाफट से बताओ जरा। ब्लैक एंड वाइट टीवी देखा है कि नहीं देखा है? देखा है? जिसने जिसने देखा है जरा बताओ किसने किसने ब्लैक एंड वाइट टीवी देखा है। जब भी आप जाते थे तो बोलते थे कैसा टीवी दिखाएं, ब्लैक एंड वाइट दिखाएं कि रंगीन टीवी दिखाएं, है ना, कलर टीवी दिखाएं। तो भाई कलर टीवी तब के ज़माने में महंगे आते थे तो लोग प्रेफर नहीं कर पाते थे ज़्यादा, तो लोग क्या करते थे ब्लैक एंड वाइट टीवी खरीद लेते थे, है ना। तो ये जो टीवी ये वाले हैं ना, ये भी सब इवन जो आपकी मॉनिटर स्क्रीन है वो सब कुछ किसके अंतर्गत आएगा, विजुअल डिस्प्ले यूनिट। मतलब जो भी चीज़ ऐसे भी समझ लो आप, जैसे आप हार्ड कॉपी इसकी निकलवाने जा रहे हो प्रिंटर के माध्यम से, तो अगर आपको ये देखना है कि ये कैसा प्रिंट आउट होकर के पेपर में निकलेगा, तो ये जो आप स्क्रीन पे यहाँ पे देख पा रहे हो ना कि ऐसा ही ऐसा ये पेपर अभी प्रिंट होकर के बाहर आएगा, तो ये भी जिस स्क्रीन पे आप देख पा रहे हो ये भी क्या है, विजिबल डिस्प्ले यूनिट ही है। आप अब ये तकनीकी दो तरीकों पर आधारित होती थी वीडियो के निर्माण के लिए, यानी विजुअल डिस्प्ले यूनिट्स के निर्माण के लिए। कौन कौन सी, एक होती थी आपकी कैथोड रे ट्यूब टेक्नोलॉजी यानी C R T, cathode ray tube technology यानी कैथोड रे ट्यूब तकनीकी, और उसके में एक होती थी आपकी लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले तकनीकी यानी लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले तकनीकी यानी एल सी डी टेक्नोलॉजी। इन दोनों का संक्षिप्त विवरण अग्रलिखित है। क्या, तो देखो सबसे पहले आपका है क्या है कि सी आर टी स्क्रीन अथवा मॉनिटर। सी आर टी स्क्रीन अथवा मॉनिटर वर्तमान में सी आर टी का मतलब क्या होता है, कैथोड। देखो C stands for cathode, R stands for ray और T stands for tube, cathode ray tube. अब जरा बात समझो, इसमें कुछ समय पूर्व तक इस प्रकार तक के मॉनिटर अत्यधिक लोकप्रिय थे। वर्तमान में सभी इनका वर्तमान में भी इनका प्रयोग होता है, किंतु इनका उपयोग एलसीडी की अपेक्षा कम ही होता है। क्योंकि ये देखो ये पीछे से ऐसे थोड़ा सा निकले हुए देखो बने हुए हैं ना, एलसीडी में क्या होता है ये ऐसा डब्बा जैसा पीछे नहीं निकला होता है। सीआरटी का मतलब होता है कैथोड रे ट्यूब। देखो एक ऐसे रे, एक ऐसे आपकी ट्यूब बनी होती है ना, यहाँ से आपके कैथोड रेज निकलती हैं। कैसी निकलती हैं, कैथोड रेज। कैथोड मतलब क्या होती है, निगेटिव चार्ज पार्टिकल्स की एक रे निकलती है जो आपके सीधे एक स्क्रीन पर फ्लैश करती है ना। सीआरटी अथवा सीआरटी स्क्रीन अथवा मॉनिटर बनावट व कार्यविधि में लगभग टेलीविज़न जैसा ही होता है। इसका प्रमुख कारण यह है कि टीवी में भी सीआरटी लगी होती है, जिससे पिक्चर या पिक्चर ट्यूब कहा जाता है। बोलते हैं ना कि अरे जब टीवी खराब हो जाता है, अरे यार बहुत पैसा लग जाएगा भैया, कहा है यार भैया पिक्चर ट्यूब चली गए, ऐसे बोलते हैं ना भैया पिक्चर ट्यूब चली गई भैया टीवी की। तो कहने का मतलब ये है कि ये आपका थोड़ा सा इंपॉर्टेंट और मेन पार्ट होता है, इसी की वजह से आपके पिक्चर्स शो होते हैं स्क्रीन पे। अब उसके बाद में फिर थोड़ा अल्टीमेट ज़माना आया, यानी कि थोड़ा भैया आप लोग अभी आप अभी तक आप लोग यूज़ करते थे एक छोटा सा फ़ोन है ना, कीपैड वाला, अब आप यूज़ करने लगे भाई बड़ा सा फ़ोन टच वाला भाई आपके पापा मम्मा ने दिवा दिला दिया है ना। अब उसमें भाई आपने ले लिया, फिर कहा नहीं अब मैम ये पुराना हो गया, हमने कहा अच्छा आप कौन सा लोगे, अरे बोले मैम अब हम वो वाला लेंगे। मैं वो वाला कौन सा वाला, बोले मैम जिसमें कैमरा ऊपर निकला था। मैं अच्छा ऐसा भी फ़ोन आता है, बोले मैम और नहीं तो क्या, उसी को तो कहते हैं पॉपअप कैमरा वाला फ़ोन। हमने कहा अच्छा अच्छा, हमको तो पता ही नहीं था, अच्छा। तो जैसे जैसे अब आपके फ़ोन में देखो न्यू न्यू चीज़ें आती जा रही है ना, न्यू न्यू फीचर्स ऐड होते जा रहे हैं, वैसे ही आपका उसके बाद में क्या है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले यानी एलसीडी। जब तक डेस्कटॉप कंप्यूटर का युग था तब तक सीआरटी तकनीक पर आधारित मॉनिटर कंप्यूटर सिस्टम की जरूरत पूरी करते थे। डेस्कटॉप कंप्यूटर आकार में बड़े तथा वजन में भारी होते थे, इन्हें एक ही स्थान पर रखकर कार्य किया जा सकता था। भाई आप ये नहीं कि आज यहाँ हैं तो कल वहाँ है तो आप कंप्यूटर सिस्टम पूरा साथ में लेकर के जा रहे हो, है ना।
जैसे personal computer main frame computer होते थे। पोर्टेबल कंप्यूटर जैसे आपका लैपटॉप के आगमन के बाद सीआरटी स्क्रीन के साथ अनेक समस्याएँ सामने आने लगी कि भाई अब आपको कहीं ले करके जाना, इतना सारा डेटा आपका उसमें सेव है, तो फिर ये समस्याएँ आने लगी। फिर जैसे अपने बड़े आकार एवं अधिक वजन, वर्तमान में desktop, laptop, computer, notepad, digital diary, calculator आदि की स्क्रीन चपटी यानी कि पतली होती गई है ना। पहले बहुत मोटी स्क्रीन होती थी, अब क्या है देखो आपकी विध क्या हो गई, पतली हो गई। अतः इसे फ्लैट स्क्रीन भी कहते हैं। इस तकनीक से बनी स्क्रीन में दो पीस होते हैं, इन दोनों कांच के पीस के मध्य एक छोटी पॉकेट बनी होती है, यानी एक आपका कांच का पीस मान लो ये हो गया, एक आपका कांच का पीस ये हो गया, ठीक है। और इसमें क्या होता है, एक लिक्विड भरा होता है। कैसा? एक लिक्विड भरा होता है जिसे आप क्रिस्टल पदार्थ कह सकते हैं ना, एक क्रिस्टल पदार्थ भर दिया जाता है। प्रत्येक पैकेट महीन तारों से घिरी होती है। अब ये पैकेट्स जो हैं आपके छोटे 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 वायर्स से पूरा एकदम घिरा हुआ होता है। जब इन तारों में बहुत कम मान की विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तब इन पॉकेट में विद्युत क्षेत्र यानी इलेक्ट्रिक फील्ड उत्पन्न हो जाता है, जिसके फलस्वरूप पॉकेट में भरे तरल क्रिस्टल में रासायनिक क्रियाएं होती हैं और वह चमक उठता है। संक्षेप में कहा जाए तो इस प्रकार हजारों पॉकेट में अलग अलग तीव्रता व रंग का प्रकाश उत्पन्न कर स्क्रीन पर छवि बनाई जाती है। जो आप देखते हैं ना कोकिला बेन, जो टीवी सीरियल्स देखते हो ना, रसोड़े में कौन था, हैं, ये सास भी कभी बहू थी, या फिर कुमकुम भाग्य, और कौन से सीरियल आते हैं, जरा जरा नाम लो। हाँ जरा दो दो सीरियल के नाम बता दो, देखें जरा किसको किसको दे आता है। कौन, कोई तारक मेहता का उल्टा चश्मा जरूर देखता होगा यहाँ पे, है बहुत देखे हो ना इंडियन आइडल और सीआईडी और सब सीरियल्स। तो जो आप पिक्चर्स देख पा रहे हो ना उसमें, वो किसके माध्यम से आ रही है, तो वो पहले तो आपका एक एक पेज स्क्रीन ये हो गई, एक स्क्रीन ये हो गई, इसके अंदर आपका लिक्विड पदार्थ भर दिया, एक क्रिस्टलीय लिक्विड पदार्थ, फिर इसमें एक मैग्नेट, एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट कराई जाती है, बहुत छोटी मात्रा में विद्युत प्रवाहित होती है, जिससे आपके चित्र का निर्माण स्क्रीन पर होता है। आ गई बात समझ में। अब देखो कंप्यूटर आउटपुट माइक्रोफिल्म की यदि बात करें हम तो, तो समझो फटाफट से एक बार देखो, एक बार आप लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि सेशन को लाइक कर दो, जाकर के जाओ फटाफट से तुरंत लाइक कर दो। ये मान के चलो बहुत मेहनत की कर रहे हैं आप लोग भी हमारे साथ रोज आते हो यहाँ पे, है ना, अपनी क्लासेस कर रहे हो प्रॉपर, तो कितनी मेहनत कर रहे हो। और नो डाउट कि इसके पीछे सिर्फ आपकी मेहनत नहीं है, चैनल की कितनी मेहनत है, सर की कितनी मेहनत है, है ना, सबकी बहुत मेहनत है, किसी एक के कहने से नहीं होता। बोलते ना जैसे एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, तो ये चैनल और आप एक ही सिक्के के दो पहलू हैं ना, सब है तो आप ही का। तो फटाफट से एक बार लाइक कर दो। और क्या ही बताएं कि मान के चलो बहुत बहुत ऐसे क्लासेस हो रही हैं, जैसे मैंने आपसे बोला था ना कि मैं छुट्टी ले लूँ ले लूँ ले लूँ, लेकिन आप सब बच्चों ने इतना प्यार दिया हमें कि क्या कहा मैम ना जाइए, नहीं थोड़े दिन और पढ़ा दो, बीस मिनट ही लंका लगा दो, तो उसको आप बना के रखो, थोड़ा सा डेकोरम बना के रखो क्लास में, है ना। और फटाफट से सेशन को लाइक वाइक करते रहा करो। ये बात बार बार हम बोलें तो अच्छा नहीं लगता है, इसलिए आपसे ही मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि बीच बीच में आपस में एक दूसरे से बोल दिया करो, ठीक है। चलो देखो कंप्यूटर आउटपुट माइक्रोफिल्म क्या होता है। हम संक्षेप में कंप्यूटर आउटपुट माइक्रोफिल्म सिस्टम को कॉम यानी कॉम भी कहते हैं। इसके अंतर्गत कंप्यूटर प्रोसेसिंग के बाद प्राप्त आउटपुट डेटा को माइक्रोफिल्म मीडिया पर स्थानांतरित कर सकता है। स्टोर डेटा को माइक्रोफिल्म या microfilm viewing system, microfilm viewing system के माध्यम से देखा जा सकता है। यहाँ माइक्रोफिल्म के अतिरिक्त माइक्रोफिच पर तथा अपर्चर कार्ड, अपर्चर कार्ड भी इसी मीडिया का हिस्सा है। हम सभी माइक्रोफिल्म से तो परिचित हैं। यदि सरल रूप में कहें तो यह कैमरे में फोटोग्राफी के लिए लगाई जाने वाली फोटो फिल्म ही माइक्रोफिल्म वस्तुतः माइक्रोफिल्म क्या है, एक, एक चार बाई छः इंच का एकमात्र फिल्म पीस होता है जिसमें अनेक अपर्चर कार्ड होते हैं। एक चौक, चौकोर पंच कार्ड होता है जिसके मध्य एक चौकोर भाग में कट लगा होता है। यहाँ पर एक फिल्म लगी होती है। कॉम पर आउटपुट लेने से बहुत कम जगह की आवश्यकता होती है, जबकि कागज एवं इन पर अधिक स्थान की आवश्यकता होती है एवं इन पर आसानी से बहुत ज़्यादा डेटा एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजे जा सकते हैं, किंतु इन फिल्म का प्रिंट करना एक महंगा कार्य है। साधारणतः इस तकनीक में कंप्यूटर आउटपुट को पहले कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाते हैं, उसके बाद एक तीव्र गति के कैमरे से इसको फोटोग्राफ मीडिया पर उतारा जाता है। वह डेटा अपने आकार से तीस गुना बड़ा होता है, हम्म, सॉरी तीस गुना छोटा होकर प्रिंट करता है। इसी, इसका प्रयोग विशेष आउटपुट के लिए होता है। यह एक सार्वजनिक आउटपुट युक्ति नहीं है। यह सस्ती एवं आसानी से उपलब्ध होने वाली वाला आउटपुट माध्यम है जिसकी कॉपी भी आसानी से कम कीमत में बना सकते हैं। आ गई बात समझ। इसी के साथ में आपका शुरू कर देते हैं हम ऑडियो आउटपुट सिस्टम। क्या कि आधुनिक कंप्यूटर ध्वनि, आवाज़, संगीत रूपी डेटा भी प्रोसेस कर सकती है एवं उसे आउटपुट दे सकता है। कंप्यूटर सिस्टम में स्पीकर या हेडफोन जैसे ध्वनि प्रेषक युक्तियां जोड़कर ऑडियो डेटा प्राप्त किया जा सकता है। कुछ कंप्यूटर में इन बिट स्पीकर लगे होते हैं, है ना। अब अर्थात स्पीकर कंप्यूटर मॉनिटर स्क्रीन के साथ ही होते हैं, जिसे आप इनबिल्ट बोलते हैं ना, क्या कि ये इसी में इनबिल्ट है, अर्थात वो उसी में साथ में मिला हुआ है ना। जिस प्रकार टेलीविज़न की बॉडी में ही स्पीकर होता है, या अलग से आप स्पीकर लगा लेते हो, वो आपकी अलग से मर्जी हो गई, लेकिन ये जो स्पीकर होता है ना, ये आपके ही डिवाइस के अंतर्गत होता है। या आउटपुट युक्तियों के माध्यम से कंप्यूटर उत्तर देने वाली मशीन यानी आंसरिंग मशीन होती है। इसी के बाद ही आपको प्रश्न के का उत्तर दे सकता है। संगीत सकता है, ध्वनि व आवाज़ युक्त संदेश प्रसारित कर सकता है। वर्तमान में ऑडियो आउटपुट सिस्टम युक्त कंप्यूटर बैंकों संस्थानों के उपभोक्ता सेवा विभाग में उपभोक्ता के प्रश्नों का उत्तर देने के लिए प्रयोग में हो रहे हैं। जैसे आपने मान लीजिए किसी दुकान में गए, वहाँ पे आपने पेटीएम से पेमेंट कर दिया तो उसमें लिख कर क्या देना, इतने रुपए का पेमेंट सक्सेसफुली डन। वो सब किसका यूज़ करते हैं? स्पीकर का ही तो यूज़ कर सकते हैं। हम्म। आप समझो ज़रा कि एक ये नई चीज़ है आपके लिए मॉडेम। अब मैम व्हाट इज़ मॉडेम? सबसे पहले मॉडेम का फुल फॉर्म समझो। देखो एम ओ का मतलब होता है यहाँ पे मॉड्यूलेटर। क्या कहा मैंने? एम ओ का मतलब होता है, लिख लो एक जगह मॉड्यूलेटर, ठीक। और उसके बाद में D E M, D E M का मतलब होता है डी मॉड्यूलेटर, यानी कि मॉड्यूलेटर और डी मॉड्यूलेटर, ठीक। मॉडेम का मुख्य कार्य सिग्नलों का प्रारूप परिवर्तन है या मॉड्यूलेटर तथा डी मॉड्यूलेटर का आधुनिक रूप है। यह इन दोनों प्रकार की प्रक्रिया कर सकता है। उच्च स्तरीय मॉडेमों में माइक्रो प्रोसेसर भी लगाया जाता है, ठीक। अब देखो मॉडेम आपके कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार करते हैं। कौन कौन से? एक होता है बाह्य मॉडेम, एक होता है आंतरिक मॉडेम। इनमें कंप्यूटर की मुख्य इकाई से डेटा केबल के द्वारा जोड़ा जाता है। इस प्रकार के मॉडेम को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पर आसानी से जोड़ा जा सकता है। इंटरनल मॉडेम की यदि बात करें तो यह मदरबोर्ड पर स्थापित होता है। इसकी स्थिति मुख्य इकाई के अंदर होने के कारण इसे आंतरिक मॉडल कहा जाता है। इसे P C M C I A के नाम से भी जाना जाता है। P C M C I A का फुल फॉर्म क्या होता है आपका? Personal computer and memory card internal association. क्या कहा मैंने? Personal computer and memory card internal association. ऐसे समझो मॉडेम और डी मॉडेम का मतलब होता है जैसे मैंने आपको कोई चीज़ भेजी ए बी सी डी के फॉर्म में, तो अब भाई कंप्यूटर उसको कैसे समझेगा? मान लो उसको समझेगा वो ऐसे इस भाषा में समझ लिया। अब भाई कंप्यूटर को समझाने के लिए उसको ये भाषा का प्रयोग करना पड़ा। अब जब इसका रिजल्ट आएगा तो वो किस भाषा में आएगा? वो भी तो इसी भाषा में आएगा। लेकिन अब जो कंप्यूटर आपको बताएगा उसका तो वो उसका मीनिंग ये होगा। तो फिर इसको क्या किया जाएगा? अब देखो पहले इस भाषा को इसमें बदलने के लिए हम लोगों ने क्या किया, इसका मॉड्यूलेशन किया। अब इस भाषा को इस भाषा में बदलने के लिए क्या किया गया? डीमॉड्यूलेशन किया गया, है ना? बात समझ में आई? पहले तो जिस जिस तरीके से हम चीज़ों को बताना चाह रहे हैं तो वो कंप्यूटर जिस चीज़ में समझ रहा है उसको हमने क्या किया, मॉड्यूलेट किया, यानी उनके सिग्नल्स में परिवर्तित किया गया। ऐसा समझो इस उनकी भाषा को समझाया गया उसी भाषा में, है ना, उनकी भाषा में समझाया गया तो वो हो गया मॉड्यूलेशन। फिर कंप्यूटर ने हमको हमारी भाषा में उस चीज़ को समझाया, इसको कह दो आप डिमॉड्यूलेशन। मतलब ये एक एग्जाम्पल मात्र है। तो ये होता है आपका मॉडेम का फॉर्मूला और मॉडेम का प्रकार। तो कल अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, स्टोरेज यूनिट पढ़ेंगे। आज के सेशन को हम लोग करेंगे यहीं से एंड। कल आपको जितना भी स्टोरेज यूनिट के बारे में पता है, आपने जितना भी अभी तक primary, secondary, auxiliary, RAM, ROM सब पढ़ रखा है, सब पढ़ के फटाफट से आ जाना। उन्होंने नोट्स वोट्स बना रखे हैं, सब पता करके आ जाना। अब आपका एक काम कर लीजिएगा आप लोग कल, क्या कि फटाफट से फिलहाल तो अभी पांच आउटपुट यूनिट के नाम बता दो हमको, क्या क्या मैंने पांच आउटपुट डिवाइसेस के नाम बताओ फटाफट से। जैसे अभी शुरू में पांच इनपुट लिखे थे, अब जरा फटाफट से फाइव आउटपुट यूनिट के नाम बता दो आप लोग, उसके बाद में हम लोग करते हैं सेशन को एंड। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आप ये लाइव चैट का क्रॉस ऑप्शन यहाँ से हटाओ, एक एरो दिख रहा होगा छोटा सा डिस्क्रिप्शन बॉक्स का, वहाँ पर क्लिक करो। वहाँ पर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक, इंस्टाग्राम चैनल का लिंक, इवन हमारी मैथ्स, साइंस, बालविकास और अन्य सब्जेक्ट्स की क्लासेस भी आपको मिल जाएंगी। आप हमसे रोज़ शाम को मिल सकते हैं पाँच बजे, फिर एक क्लास होती है आपकी शाम को सात बजे, एक क्लास होती है आपकी शाम को नौ बजे। तो इन तीनों क्लासेस में आना आपको भूलना नहीं है। इसी के साथ में करेंगे सेशन को end. Very very good, very very good. और आपसे कल हम कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे, तो आराम से पढ़ के आइएगा। क्वेश्चंस आपके कंप्यूटर जनरेशन से रिलेटेड होंगे कुछ, है ना। तो यहीं से करते हैं सेशन को एंड। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye, meet up with you in next class. और सेशन को लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा, ठीक है।